सोलो गाइस बहुत बहुत स्वागत आप कामारे यूट्यूब चलमें मैं आपको इस वीडियो में आने वाला हूँ आप विभाफ फून में किसी भी एप की पर्मीशन अन ओफ कैसे कर सकते हो कैसे आप विभाफ फून में आप की पर्मीशन अन ओफ कर पाओगे मागए इस वीडियो में बताने वाला हूं वीडियो बहुत जूसफल होने में वीडियो को जरा बेस्केप मत करना क्योंकि सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो चलिए वीडियो को स्टार करते हैं तो फर्स्ट अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तरब एक लाइक जरूर कर दें क्योंकि इस वीडियो का लाइक का एम है तो चल्ए वीडिको आगे बनाते हैं तो यहाँ पर आपको एर्प्स की प्रमीशन ऑन घर्रिए आपको चलिए सेडीर के आपको ओपड़ेने के बाद यहाँ पर आपको कर दो देना है नीचे नीचे यहाँ पर आपको मिलेगा एप्स एप्स पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बार यहाँ पर आपको बहुत सारी एप्स मिलेगी तो सिप्ली यहाँ पर आपको क्लिक करना है डोज़ वाला यहाँ पर आपको search कर लेना है नीचे यहाँ पर last में आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर आप देखते हो तो WhatsApp यहाँ पर लिखा हुआ है तो simply इसकी उपर आपको click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे notification, second number पर permission आपको मिल जाएगी तो simply इसकी उपर आपको click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आपको किसकी permission on off करनी है camera, contacts, location, microphone, nearby device, storage तो यहाँ पर आपको camera की मालो, camera की करनी है permission on off तो simply इसकी उपर को click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको तीन option आएंगी don't allow, ask every time, allow only while using the app तो यहाँ पर आप यहाँ से इसको permission को don't allow कर सकते हो, allow कर सकते हो ठीक है, ask every time यहाँ पर कर सकते हो जो आप किसी से वीडियो कॉल करो तो यहाँ पर उस टाइम आप, आप से permission मांग लेगा ऐसे यहाँ से कर सकते हो उसके पर यहाँ पर आप देखते हो, तो contact किका यहाँ पर permission करना है, don't allow करना है allow करना है, तो यहाँ से आप इसको change कर सकते हो तो ऐसे आप यहाँ पर किसी भी app की permission on-off कर पाऊगे, तो मीत करता हम आपको यह information useful लगीए useful लगीए तो वीडियो को like कर देना